नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज हमारा वीडियो थोड़ा लेट हो गया है क्योंकि आज मैं थोड़ा मुझे काम था, तो मैं इसलिए वीडियो जो रात को शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है हमारा वो है कि यहाँ पर जो है हमारे को जो मार्केट के अंदर बहुत सारे मॉड्यूल देखने के लिए मिल जाते हैं Bluetooth के। अब हमें ये समझ नहीं आता कि हमें कौन सा मॉड्यूल परचेज़ करना चाहिए जो हमारे लायक हो। अब यहाँ पर देखिए, आप कोई भी अगर नया Bluetooth speaker बना रहे हैं तो वहाँ पर सबसे पहले आपको ये देखना होता है कि जो Bluetooth किट है वो हमें कौन से मॉडल का लेना चाहिए। अब यहाँ पर पहले मैं आपको मॉडल दिखा देता हूँ। देखिए, एक मॉडल हमें ये मिलता है, इसके अंदर हमें तीन माइक्रो स्विच मिल जाते हैं। फिर हमारा दूसरा हमारा ये टी जी एक सौ तेरह बहुत ज़्यादा मिलता है मार्केट के अंदर। फिर हमारा ये वाला मॉडल है, ये वाला मॉडल तो मेरे को याद नहीं है, जीरो जीरो सेवन या जीरो जीरो एट है ये वाला मॉडल। और हमारा ये वाला मॉडल भी बहुत ज़्यादा मिलता है, ये देखिए, देखिए ये वाला हो गया। फिर हमारा ये वाला मॉडल हो गया, ये देखिए। फिर हमारा ये वाला मॉडल हो गया, ये ये तो आपने काफ़ी स्पीकरों के अंदर देखा होगा। फिर हमारा ये वाला किट हो गया। अब इसके अंदर किट तो हमें बहुत सारी मिल जाती है, लेकिन अब हमें ये समझ नहीं आता कि हमें कौन सा किट लेना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप Bluetooth speaker बना रहे हैं और वहाँ पर आपको किसी कैबिनेट के अंदर Bluetooth speaker को बनाना है और वहाँ पर मॉड्यूल ऐसा लेना है जो फिट हो जाए, तो यहाँ पर जो ये डमी के अंदर आपको मॉड्यूल मिलते हैं ये आपको लेने चाहिए, क्योंकि इनकी जो फिटिंग है बहुत अच्छी होती है। आपको सिंपली क्या करना है कि बॉडी को कटिंग करना है और इसको लगा देना है। यहाँ पर चार स्क्रू होते हैं, ये बिल्कुल फिक्स हो जाता है। यहाँ पर भी आपको मॉडल कई तरीके के देखने के लिए मिल जाएंगे। देखिए इसके अंदर ये तीन हमारा माइक्रो स्विच वाला है, फिर हमारा यहाँ पर चार स्विच वाला भी मिल जाता है इस तरीके से। ये देखिए इसके अंदर चार है और यहाँ पर Bluetooth किट सबके अंदर होती है। फिर हमारा एक इस तरीके से भी मिल जाता है और इस सब के अंदर डमी मिलती है हमें, यानी कि ये बॉडी हमें मिलती है और इसको हम अच्छे तरीके से फिट कर सकते हैं। देखिए किसी भी बॉडी के अंदर, ये देखिए। और यहाँ पर आपको ऑप्शन भी मिलते हैं कि डबल speaker के अंदर चाहिए आपको या आपको सिंगल speaker चलाना है। ये देखिए सिंगल में है ये, ये देखिए। अब यहाँ पर यह है कि अगर आप किसी बॉडी के अंदर Bluetooth speaker को बना रहे हैं तो आप जो है सिंपली इन वाले Bluetooth speaker को किट को लें जिसके अंदर ये डमी लगी आती है। यानी कि अगर ये बॉडी इसके अंदर लगी हुई है तो आप इसको कहीं भी फिटिंग कर सकते हो बहुत अच्छे तरीके से, ना कि आप ये वाली किटें लें, क्योंकि ये खुली किटें अगर आप ले लेंगे तो इसके अंदर कोई बॉडी वगैरह नहीं आती और आपको किसी कैबिनेट के अंदर लगाने के लिए इसके अंदर बहुत सारे जुगाड़ करने पड़ते हैं, तब जाके इनकी फिटिंग होती है। तो इसलिए कभी भी आप अगर ऑनलाइन परचेज़ करते हैं या किसी मार्केट में लेने जाते हैं तो आप इस तरीके की किट लेके आए और ये वाली किटें जो हैं आपको इन्हीं के रेट में मिल जाती है। जैसे कि अगर ये हमारा किट मार्केट के अंदर, जैसे कि इसका रेट अगर साठ से सत्तर रुपये है तो ये वाली किट हमें दस से बीस रुपये ऊपर मिलेगी बस। यानी कि अगर ये सौ की है तो ये एक सौ बीस की मिलेगी। और अगर ये हमारी डेढ़ सौ की है तो ये हमारी एक सौ साठ या एक सौ सत्तर की मिलेगी, यानी कि दस से बीस रुपये इसके डमी के हमारे एक्स्ट्रा चले जाते हैं, बाकी सेम रेट होते हैं, कोई भी उसमें दिक्कत नहीं आती। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।